हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मंजू नीटिंग चैनल फ्रेंड्स आज मां आपके लिए यह रिखिए कितना सुन्दर डिजाइन लेके आई हूँ बिल्कुल आसान डिजाइन है फ्रेंड्स है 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 कि इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट पर डालो को जैंस वेटर लाडी mirrors तॉप अग्याबन बच्चों का बच्चों का स्वेटर फ्रॉग कि इस तॉल मफलर किसी पर भी इस डिजाइन को डालेंगे बहुत सुंदर लगने वाला डिजाइन है और बहुत जल्दी त्यार होने वाला डिजाइन है इस डिजाइन को बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए होंगे 4 के मल्टिबल से आप फंदे डालेंगे 4 प्लस 4 प्लस 2 एस्टिच के लिए तो आपका डिजाइन बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आजाएगा यह फ्रंट साइट से ऐसे नज़र आ रहा है यह देखें वैक साइट से यह ऐसे नज़र आएगा फ्रेंड्स इसको आप किसी भी कलर में बना लेना लाइट कलर डार कलर हर कलर में यह डिजाइन बहुत सुन्दर लगने वाला है स्टेचेवल जैसा बनता है आप पहले फंदे डाल लेना बॉर्डर बना लेना यह उल्टी रो से स्टार्ट होने वाला डिजाइन है आप पहले फंदे डाले मैं जैसे जैसे बनाती जाओंगी बोलती जाओंगी रिपीट करती जाओंगी आप मेरे साथ साथ बनाते जाएंगे तो बिल्कुल असानी से बनता जाएगा मैं जब भी कोई डिजाइन बताती हूँ मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं आप पूरा डिजाइन आपको डिटेल में पूरा बोल के बताओं ताकि आपको बनाने में डिजाइन उतारने में कोई भी परेशानी ना आए आप बिल्कुल असानी से उस डिजाइन को उतार ले Friends अगर आप मेरे चैनल पर नए है अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे लाइक करे जादा से ज़ादा आपने Friends में शियर किया करे फ्रेंट्स बेल आइकन जुरूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे चलो इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं पहले आपने भी फंदे डाली होंगे फोर के मल्टिपल से टू फंदे एक्स्ट्रा एस्टिच के लिए तो चलो इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं आप मेरे साथ साथ ही बनाते जाओ यह देखी मैंने 4 के मल्टिपल से 4 प्लस 4 प्लस 4 करके डालिए 2 फंदे एक्स्टर डालिए अब डिजाइन बनाने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सारे फंदे सीधे सीधे बनाएंगे क्योंकि यह उल्टी रो से स्टार्ट होने वाला डिजाइन है सीधी रो सीधी सीधी बनाते जाएंगे डिजाइन की फर्स्ट रो अब क्या करेंगे पहला फंदा स्किप करेंगे दूसरे फंदे पर हर फंदे को हम दो दो बल देंगे हर फंदे को दो दो बल देंगे बनाते जाएंगे उल्टा कि अधे टाएंगे हम दो बल्टा क करेंगे लोहा फिर्स्ट वाला फंदा स्किप किया था उसके बाद हर फंदे को हमने दो दो बल देके उल्टा उल्टा बनाके लास्ट में आगे लास्ट वाले फंदे को एस्टिस्ट को उल्टा ही बनाएंगे एक बार बल देके पहला फंदा स्किप्ट करेंगे अब दोनों फंदों के बाल निकाल लेंगे अब क्या करेंगे ये वाला फंदा आगे लाएंगे और इस वाले फंदे को पीछे लेके जाएंगे सीधा बनाएंगे ये दिखिए सीधा बनाएंगे फिर से दो बाल खोलेंगे इस लाई पे लेके आएंगे पहले हम इस फंदे को बाहर लेके गए थे अब इस वाले फंदे को दूसरी साइड आगे से लेके जाएंगे और इस फंदे को पिछे से इस साइड पे लाएंगे सीधा बनाएंगे ये देखिए फिर से दोनों फंदों के बाल निकाल लेंगे, इस लाई पे लेंगे, अब फिर से इस फंदे को हम इस साइड पे लेके आए हैं, इस साइड पे लेके आए हैं, अब इस वाले फंदे को आगे की तरफ से इस साइड पे लाएंगे और इसे पीछे लेके जाएंगे, ये दिखे इस साइड पे लाएं ये दिखें दोनों फंदे एक जैसे मिल रहे हैं इसे पिछे से बनाएंगे दो फंदे निकालेंगे बाल फिर से ये दिखें अब इस फंदे को पिछे से आगे लाएंगे इस फंदे को बाहर वाली साइड पे लेके जाएंगे दोनों को सीधा बनाएंग बनाने हमें सीधे ही हैं फंदों का अदला बदली ये देखिए ऐसे बनते जाएंगे दोनों का बाल निकाल लेंगे इस से लाई पर लेंगे अब इस वाले फंदे को आगे की तरफ से इधर लाएंगे और इसे पिछे से इस साइड पर लाएंगे दोनों को सीधा बनाएंगे ओर यह सपलां इस से बंगाइंगे दोनों फंदो को बाल निकाल लेंंगे अब हमधि इस फंदे को है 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 एधर लाएंगे पाले को साइट पर लाएंगे तो यह देखिए एक है ऐसे बनते जाएंगे जाएंगे अब क्या करेंगे, पहला फंदा स्किप करेंगे, फिर से हमें हर फंदे को दो दो बाल देके पूरी रो कम्प्लेट करनी है, उल्टे उल्टे फंदों के साथ दो दो बाल देते जाएंगे और पूरी रो को कम्प्लेट करेंगे, बाल हमें उल्टी रो में है ही देने है सीधी रो में डिजाइन बनाएंगे यह देखिए पहला फंदा स्किप करेंगे अब फिर से हमें दोनों के बाल निकालने है इस लाई पे लेना है अब पहले इस फंदे को बाहर लाए थे अब इस फंदे को आगे की तरफ से अंदर वाली साइड लेके जाएंगे औ अब आगे वाले दो फंदों के बाल निकाल लेंगे इस लाई पे लेंगे अब इस फंदे को इस वाली साइड पे लाएंगे आगे वाली साइड पे लाएंगे आगे से एक बार बाल को आगे की साइड से लेना है एक बार बाहर की साइड से लेना है यह देखिए है ऐसे कि दोनों के बाल निकाल लेंगे गार कि अब इसे आगे की तरफ से कि इस साइड पे लाएंगे और अंदर वाले फंदे को बाहर वाली साइड पे लाएंगे और दोनों को सीधा बनाएंगे यह दिखे कि ऐसे बनता चाहेगा डिजाइन कि दुन्नों को निकालेंगे पहले हमें यह देखना पहले इस फंदे को इस वाली साइड पे लाए थे अब इस वाले फंदे को इस वाली साइड पे लाना यह दिखिए ऐसे बनते जाएंगे जब आप बनाने लग जाओगे अपने आप यह आपको पता चलता जाएगा पीछे से लाएंगे एक वार आगे से फंदे को लेना एक वार पीछे से लेना बनाना हमें सीधा ही है आगे से और इसे पीछे से बनाना हमें सीधा ही है लास्ट वाला सीधा बनाएंगे यह देखिए फ्रेंड्स यह डिजाइन ऐसे बनता जाएगा अब क्या करना है उल्टी रो में हमें यहां पर यह दोनों फंदे जॉइंट बनाएं है यह देखिए सीधे यह हमें सीधे चलाने है और जो बीच में है उन्हें हमें उल्टा बनाना है आपको ऐसे करके देख लेना है जहां पर हमने दो फंदे जॉइंट किये हैं वहां दो फंदे हम सीधे लेंगे यह देखिए उल्टी रो में उल्टे आएंगे एक फंदा सीधा दो फंदे उल्टे आगे दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे दो फंदे सीधे यह लाच वाला सीधा एस्टिच उल्टा बना लेंगे यह देखिए पूरे प्रोजेक्ट पर डालने से यह देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे जॉइंट किये थे यह दिखिए जॉइंट किये हैं वह सीधे आएंगे जो बीच में दो फंदे वह उल्टे आएंगे अगे हमें जितने आपने यह दिखी मनें शिख रो बनाई है बीच में बॉल्डर कि मैने शिख रो बनाई है दो सीधेzam दो LOOK ऐसे बनाई यह देखिए आ फिर से इतनी रो बिच में बना लें चार रो बनानी है, छे रो बनानी, आठ रो बनानी है, बना ले, उसके बाद फिर यही डिजाइन आप बनाएंगे, यही डिजाइन उपर बनाएंगे, फिर इतनी ही रो उपर बनाएंगे, फिर यही डिजाइन, ऐसे ही आगे आगे जितना आपने बनाना बड़ा, उतना आप आप ऐसे ही डिजाइन बनाते जाएंगे और यह देखिए बिल्कुल आराम से बनता जाएगा इस डिजाइन को बना के जरूर ट्राइ करना और मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना थेंक्यू फो यो टाइम आगे मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ